इस ब्रेट की रेसिपी को बहुत ये खास तरीके से आज बना जाएगा बहुत ही असान चंद 5-10 मिनट में बनके तयार हो जाएगी और इतनी बढ़िया होने वाली है ये रेसिपी और साथ ही में दोस्तों इतने कम दाम में बनके तयार हो जाएगी कि आप इस रेसिपी के दि तो चलिए दोस्तों हमारी रबडी हम बना रहे हैं लगबग तयार हो चुकी है तो इसको फटा-फट से हम और हलका सा चलाएंगे और इसको लो आच पे और पांच मिनट रखेंगे साइड में तो अब हम क्या करते हैं दोस्तों इसको पकते पकते हम इसकी साइड पलट लेंगे याने की गैस पलट लेंगे और इसको आपको हलका सा येलो को तो हो अभी बहुत ही जल्दी है जो सारी चीनी है वो फिगल जाएगी और इसमें उसके बाद मैं थोड़ा सा येलो कलर एड़ करूँगा क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा टेक्शर आता इस चाशनी का तो चलिए जटपट से इसमें एक थोड़ा सा येलो कलर एड़ कर लिया जाए लेकिन उससे पहले निशिंत कर लिए जेगा कि सारी की सारी जो चीनी है वो मेल्ट हो चुकी है पानी में किता अच्छे से जो कलर मिक्स हो गया है तो चलिए जटपट यहां पर मारी रबडी का गैस बंद कर चुके हैं और रबडी गैस बंद करने के बाद थोड़ी थोड़ी गाड़ी भी होनी शुरू हो जाती है तो यह देखिए दोस्तों गैस फटा-फट से बंद कर देते हैं क् साइड और अगले स्टेक पर चलते हैं जहां पर हम ने इसी कड़ाई में अपनी ब्रेड को फ्राइब कर ले तो सब्से पहले चाष्णी को अलग कर लिया और इस हमने कड़ाई को दो के वापस ले लिया और इसमें डाल लिया है थोड़ासा ओल मैं हमेशा रेसिपी ट्रा करता हूं बनाते वक्त ऑली वाइल का इस्निमाल करूं बाकि आपकी मरजी है क्योंकि ऑली वाइल हेल्दी होता है उसमें ओमेगा 3 होते हैं तो दोस्तों यह देखिए अब मैंने ब्रेट को फ्राइ कर लेना है हम जो आज शाही टुकडा बना रहे हैं ब्रेट की मदद से दोस ऐसे करके एक एक करके हम धेर सारी ब्रेट निकाल देंगे जित्ती भी कॉंटिटी में आप यह शाही टुकडा बनाना चाहा रहे हैं तो हम अच्छी खासी 4-6 ब्रेट जितनी मुझे लगता है जरूरत है मैं निकाल लेता हूँ और एक से 100 होगा तो वह भी छन ही जाएगा आप इसमें ब्राउन ब्रेट भी ले सकते हैं तूटली ऑप्शनल है जरूरी नहीं है कि आपको वाइट ब्रेट ही लेनी होगी तो चलिए दोस्तों मेरेको जितनी ब्रेट निकालनी थी मैंने एक एक करके निकाल ली है आपको एक साथ फटा फट से दिखा देता हूँ ता होगा और उसके बाद जो हमने रबडी बना के रखी है इस शाही टुकड़े के लिए उस रबडी को इससे एक लेरिंग और करेंगे ठिक लेकिन उससे पहले इनको हम ट्राइंगल शेप में काटेंगे तो भी आपको आगे वीडियो में दिखाते हैं जब तक इसारी की सारी पर हमारे कोटिंग हो चुकी है बस लास्ट ब्रेट बाकी है उस पर भी करके आपको बताते हैं इसको आपको काटना कैसे होगा आपको इसको ट्राइंगल शेप में कट कर लेना होगा क्योंकि शाही टुकड़ा हमिशा ट्राइंगल शेप में ही अच्छा लगता है तो आप करी है उसको बढ़िया से इसके ओपर अच्छे से बिच्छा देंगे गार्नेशिंग करेंगे हम ट्राइफ रूट के साथ जो भी आपको पसंद हो और यह देखिए बढ़िया नजराना शाही टुकडा कितना बढ़िया तरीके से बनके तयार है तो चलिए दोस्तों फटा-फ हम फटा-फट से इसके उपर नट्स के साथ गार्निशिंग करके आपको एक इसकी फाइनल लुक देते हैं कि कितनी बढ़िया यह शाही टुकडा नजराना बनके तयार हो गई है यह देखिए दोस्तों भईवा और थोड़े से बादाम काजू पिस्ता जो भी आपक्यास ए च्यों बढ़े से बटाएगा अपना अपनी पर ख।